चलिए आगे बढ़ेंगे। भोपाल से अब खबर, जहां मास्क नहीं पहनने वालों पर कार्रवाई होगी। जी हां, अब ये नियम लागू कर दिया गया है, क्योंकि लापरवाहियों का दौर बहुत ज्यादा बढ़ता जा रहा था, इसीलिए अब ये नियम लागू किया गया है कि मास्क जिसने भी नहीं पहना उन पर अब कार्रवाई की जाएगी। शहर के अलग अलग इलाकों में ये कार्रवाई की गई है। ये भी आपको बता दें, चूंकि कार्रवाइयों का जो दौर है वो तो जारी है और साथ ही कार्रवाइयां भी की जा रही हैं। छह सौ अड़तालीस चालान काटे गए हैं। शब्बीर हमारे साथ जुड़ गए हैं ज्यादा जानकारी के साथ। शब्बीर, कार्रवाइयों का दौर जारी है, छह सौ अड़तीस चालान काटे गए हैं, कितनी यहां पर सतर्कता अब लोगों में बढ़ती जाएगी इस चालानी कार्रवाई के बाद?
देखिए, परसों ही निर्देश दिए गए थे गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा की तरफ से कि मैं जल्द आदेश देने जा रहा हूं कि तमाम जितने भी पुलिस थाने हैं भोपाल में, वहां का पुलिस स्टाफ सड़कों पर उतरे और उन लोगों पर कार्रवाई करे जो मास्क नहीं पहनते।
हम्म
इससे पहले की बात की जाए तो स्वास्थ्य विभाग की तरफ से, भोपाल जिला प्रशासन की तरफ से या फिर नगर निगम की तरफ से लगातार स्पॉट फाइन की कार्रवाई की जा रही थी, लेकिन पुलिस स्पॉट फाइन की कार्रवाई नहीं कर रही थी जो लोग कोविड का पालन नहीं कर रहे हैं कर रहे थे, कोविड गाइडलाइन का पालन नहीं कर रहे थे। अब निर्देश देने के बाद कल जो उन्नीस थानों में अलग अलग जगहों पर कार्रवाई की गई, वहां पर छह सौ अड़तालीस चालान काटे गए हैं, जिसमें करीब सत्तर हजार के करीब वसूली की गई है। यानी ये कह सकते हैं कि छह सौ अड़तालीस लोग ऐसे थे जिन्होंने मास्क नहीं पहना था, क्योंकि भोपाल में लगातार ऐसी तस्वीरें सामने आ रही है जहां पर आम इंसान मास्क नहीं पहन रहे, अगर पहन भी रहे हैं तो चेहरे के नीचे नजर आता है। तो ये कह सकते हैं कि अब सख्ती बढ़ती जा रही है, चाहे जिला प्रशासन की बात करें, नगर निगम की बात करें, स्वास्थ्य विभाग की बात करें और पुलिस की बात करें, सभी के सभी यह कह सकते हैं चौतरफा अब टीमें सड़कों पर उतर गई है और अब सख्ती प्रशासन की तरफ से, स्वास्थ्य विभाग की तरफ से की जाएगी, क्योंकि अभी हम पिछले कुछ दिनों की बात करें तो उतनी सख्ती देखने को नहीं मिल रही थी बाजारों में, और यही वजह है कि लोग बेपरवाह हो चुके थे, लापरवाह हो चुके थे, और यही वजह है कि कोरोना के आंकड़े लगातार बढ़ते जा रहे।
हम्म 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 तो क्या शब्बीर, अब दुकानों में भी उस तरीके के कुछ यहाँ पर वो लगा दिए गए हैं, पोस्टर्स लगा दिए गए हैं कि अगर जिन्होंने मास्क नहीं लगा रखा है उनको दुकानों में एंट्री नहीं मिलेगी या उनका चालान यहाँ पर काट दिया जाएगा, इस तरीके का कुछ देखने को मिल रहा है बाजारों में?
कल नब्बे के करीब मामले सामने आए थे, तो आज डेढ़ सौ। देखिए, भोपाल कलेक्टर अविनाश लवानिया खुद कल निरीक्षण करने निकले थे, औचक निरीक्षण किया था, अलग अलग बाजारों में वो पहुंचे थे और उन लोगों पर खुद चालानी कार्रवाई करी थी जिन लोगों ने मास्क नहीं पहन रखा था, कोविड गाइडलाइन का पालन नहीं कर रहे थे। इसके अलावा जो आपका सवाल था कि क्या अलग अलग बाजारों में मास्क को लेकर अपील या कोविड गाइडलाइन को लेकर अपील की गई है कि आप लापरवाही करतेंगे करेंगे तो आपके ऊपर कार्रवाई की जाएगी। तो बिल्कुल कई ऐसे बाजार हैं भोपाल में, चाहे दस नंबर मार्केट की बात करें या न्यू मार्केट की बात करें, तो ये वो बाजार हैं जहां पर लगातार प्रशासन के साथ मिलकर बाजार के जो लोग हैं, व्यापारी हैं, वो साथ में मिलकर इस तरीके की कार्रवाई को अंजाम देते हैं।
हम्म
लेकिन अभी की बात की जाए तो अब वापस से सब अलर्ट मोड पे, लेकिन तीन चार दिन या एक सप्ताह पहले की बात की जाए तो सभी बेपरवाह थे।
हम्म
व्यापारियों ने यह कह सकते हैं कि जब दूसरी लहर आई थी और जब बाजार खोलने के लिए प्रेशर बना रहा, बनाया जा रहा था सरकार की तरफ से, तो तमाम नियमों को मानने के लिए तैयार थे।
हम्म हम्म
लेकिन जब बाजार खुले फिर थोड़े दिन सख्ती नजर आई, फिर उसके बाद फिर बेपरवाह नजर आए और बाजारों में काफी संख्या में भीड़ नजर आई। जब हम खुद रियलिटी चेक करने बाजारों में जाते हैं तो कई ऐसे जवाब मिलते हैं जिसको सोचकर ऐसा लगता है कि कोविड इनकी नजरों में है ही नहीं, हजारों लोगों की मौत हो चुकी है।
हम्म बिल्कुल बिल्कुल। और हमने देखा भी है शब्बीर, काफी लोग ये कहते हुए नजर आते हैं कि मास्क लगाने से क्या होगा, कोरोना उतना फैल नहीं रहा है, लेकिन जब चालानी कार्रवाई होगी तब तो मजबूरन लोगों को मास्क लगाना ही पड़ेगा और ये जरूरी भी उन लोगों के लिए है, ये लोगों को समझना भी पड़ेगा। बहुत शुक्रिया शब्बीर आपका जुड़ने के लिए, जानकारी देने के लिए।